हेलो फ्रेंड्स, chapter 4 से example 2 करेंगे। Write each of the following as an equation in two variables. नीचे आपको इक्वेशंस दे रखी है, ये वन वेरिएबल में दे रखी है, लेकिन इन्हें आपको टू वेरिएबल्स में बनाना है। तो linear equations in two variable, इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म को देखिए पहले। A x plus b y plus c is equal to zero. Linear equations दो वेरिएबल के अंदर उसकी जो इक्वेशन होती है ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है। तो आपको इन सबको इस फॉर्म के अंदर बनाना है। पहले को देखिए, यहां लिखा हुआ है x is equal to minus five. अब इसमें करना आपको ये है कि x की जो टर्म है वो सबसे पहले लिखनी है, नेक्स्ट में आपको y की टर्म लिखनी है और फिर लास्ट में लिखना है कांस्टेंट और इज इक्वल टू जीरो के बराबर उसको दिखाना है। तो यहाँ पे तो मेरे पास सिर्फ x की ही टर्म है, तो इस x को मुझे सबसे पहले लिखना है ना, तो यहाँ मैं सबसे पहले x ही लिखूंगा। और इसका जो कॉफिशिएंट है, जो कि यहाँ स्टैंडर्ड फॉर्म में आप a देख रहे हो, यहाँ इसका कोई कॉफिशिएंट नहीं है, जब कुछ नहीं होता तो वन होता है, यानी एक बार तो है ना ये, तो ये इसका कॉफिशिएंट है। अब मुझे लिखना है y की टर्म। y की टर्म यहाँ पर है ही नहीं, जब कोई चीज़ होती नहीं है तो उसे हम ज़ीरो बार लिखते हैं, यानी वो ज़ीरो बार होगी। तो इसे लिख के ज़रूर दिखाएंगे, ज़ीरो इंटू में y, y का कॉफिशिएंट यहाँ पे ज़ीरो है, ज़ीरो को y से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, वो गायब हो जाएगा, दिखेगा ही नहीं। लेकिन हमें क्योंकि लिख के दिखाना है तो हम इसको ज़ीरो इंटू वाई लिखेंगे। इसके बाद यहाँ लिखना होता है आपको कांस्टेंट। अब यहाँ पे जो कांस्टेंट है ये माइनस फाइव दिख रहा है आपको, लेकिन ये इक्वेशन के राइट साइड में है, हमको इसे लेफ्ट साइड में लेके आना है, यानी इज इक्वल टू के लेफ्ट में लेके आना है। तो उधर से जब इसे उठा के लेके आएंगे तो ये माइनस का यहाँ पे प्लस बन जाएगा, प्लस फाइव, और उधर कुछ बचेगा नहीं, उधर रहेगा ज़ीरो। तो ये हो गई है linear equation in two variables, इसको हमने दो वेरिएबल में दिखा दिया। अब सेकंड को देखिए, y is equal to two लिखा हुआ है। हमारा सबसे पहला काम है कि x की टर्म लिखनी है। यहाँ पे x की टर्म है ही नहीं, जो टर्म होती नहीं है उसका कोफिशिएंट होता है ज़ीरो, तो ज़ीरो इंटू हम x लिख लेंगे। फिर हमें y की टर्म लिखनी है, y यहाँ पे लिखा हुआ है लेफ्ट साइड में, ये एक ही बार लिखा हुआ है तो इसका कोफिशिएंट होगा वन, इसे हम वन इंटू वाई लिख लेंगे। अब ये जो कांस्टेंट है ये इज इक्वल टू के राइट साइड में, इसे हमें लेफ्ट साइड में लेके आना है, तो ये टू इधर आके माइनस का हो जाएगा और फिर is equal to right side में ये ज़ीरो हो जाएगा। ये इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म हो गई है linear equation in two variable की, और इस वन वेरिएबल की इक्वेशन को मैंने दो वेरिएबल में बना दिया। थर्ड पार्ट देखिए, two x is equal to three. सबसे पहले मेरे को x की टर्म लिखनी है, तो यहाँ x की टर्म टू एक्स लिखी हुई है तो मैं लिखूंगा टू एक्स।
उसके बाद मेरे को y की टर्म लिखनी है, y इसके अंदर है ही नहीं तो मैं प्लस करके ज़ीरो इंटू में y लिख दूंगा। फिर मेरे को कांस्टेंट लिखना है, यहाँ पे इज इक्वल टू के राइट में थ्री लिखा हुआ है, जब इसे लेफ्ट में लेके आएंगे तो ये माइनस हो जाएगा और इज इक्वल टू का आगे यहाँ कुछ नहीं बचेगा, इज इक्वल टू ज़ीरो। ये इसका आंसर हो गया है। लास्ट पार्ट देखिए, five y is equal to two, तो x की टर्म सबसे पहले लिखनी है, वो यहाँ पे है ही नहीं तो उसे हम लिख देंगे ज़ीरो इंटू में x। फिर y की टर्म लिखनी है, y की टर्म यहाँ पे है फाइव वाई, और इस कांस्टेंट को उठा के हमें लेफ्ट में लेके लेके जाना है इनके पास, तो ये टू प्लस का है तो ये माइनस का टू हो जाएगा और इज इक्वल टू ये हो गया, यहाँ कुछ नहीं बचा, ये ज़ीरो हो गया। तो linear equation in two variables की ये स्टैंडर्ड फॉर्म होती है। इसमें a x plus b y plus c, यहाँ पे आपको ये जो एक एक वेरिएबल दे रखे थे इन्हें आपको दो दो वेरिएबल दिखाना था। जहाँ पे कोई किसी वेरिएबल की टर्म थी ही नहीं वहाँ पे हमने कोफिशिएंट को ज़ीरो बना के दिखा दिया। क्वेश्चन खत्म।